Hi friends, money maker में आपको बड़े दिल से स्वागत है। आज हम बात करने वाले Infosys लिमिटेड शेयर के बारे में, जो एक IT sector consulting software design and cloud management के ऊपर काम करता है। ज़्यादा से ज़्यादा इसका एक्सपोर्ट ओरिएंटेड कंपनी है दोस्तों, मतलब फॉरेन रेवेन्यू ज़्यादा कलेक्ट होता है, तो इसीलिए स्टॉक में आपको कल भी तेज़ी देखने को मिला था, आज भी थोड़ा बहुत तेज़ी देखने को मिलेगा, क्योंकि रुपीज़ टूट रहा है। रुपीज़ टूट रहा है, इसका मतलब क्या है कि एक्सपोर्ट में ज़्यादा इसको प्रॉफिट मिल रहा है, क्योंकि जितने भी एम्प्लॉय है सबको तो आपको कर, इंडियन करेंसी पे आपको पैसा देना है। तो इसका पहले अगर रुपीज़ टूट रहा है डॉलर के कंपेयर में, पहले अगर एट्टी रुपीज़ मिलता था, अभी एट्टी थ्री थाउजेंड मिल रहा है। तो ऐसे करके इसीलिए दोस्तों IT sector थोड़ा बुलिश हो रहा है और कोई इसके पीछे रीज़न नहीं है। IT stock अभी भी बेयरिश जोन में ही है, तो अभी भी सिग्नल मोमेंटम वो क्रिएट हुआ नहीं है, लेकिन अभी भी पोजीशन आप बना सकते हो, क्योंकि लास्ट डे ये Infosys जो है फिफ्टी टू वीक लो बनाया है। और ये सबसे बड़ी बात है कि इसका fifty three week low, fifty two week low है वन थ्री फाइव जीरो के आसपास। अभी टेक्निकली बेयरिश ही है, लेकिन बेयरिश से अभी देखो मूव हो रहा है बुलिश जोन में। तो एक बहुत अच्छी बात है कि चार्ट में भी देख सकते हो कि एक रैली टाइप बन रहा है। तो ये रैली आपको बाइंग करके आपको शॉर्ट टर्म होल्ड करोगे तो अच्छा खासा प्रॉफिट मिलेगा। 26% अभी बाइंग, 26% अभी बाइंग के राय दे रहा है, और मेरा भी बाइंग का ही राय रहेगा, स्ट्रॉन्ग बाइंग का भी राय है। जून क्वार्टर का भी अच्छा खासा रेवेन्यू, जस्ट ये आपका रुपीज़ टूटा और सेमीकंडक्टर का शॉर्टेज की वजह से ये स्टॉक जो है नीचे आया हुआ था। अभी वो धीरे धीरे क्या है कि शॉर्टेज जो है अभी कम होता जा रहा है। और सबसे बड़ी बात है कि डिमांड जो है IT sector, हर चीज़ में IT sector का आपका क्लाउड मैनेजमेंट के ऊपर काम कर रहा है। तो सारे फॉरेन से जितने भी आपका रेवेन्यू आ रहा है तो उसका कम तो हो नहीं रहा है दोस्तों। उस हिसाब से IT sector में एक बहुत अच्छा तेज़ी देखने को मिलेगा, और ये तेज़ी आपको बहुत जल्द देखने को मिलेगा, क्योंकि R S I thirty five में है और M F I forty three point nine में आ गया है। और यहाँ से एक शार्प रिकवरी भी देख सकते हो आप। F I I mutual fund ने अपना holding thirteen point four nine से fourteen point nine eight percent कर लिया है। तो म्यूचुअल फंड बहुत ज़्यादा बुलिश है। और स्टॉक का देख सकते हो कि आपका फाइनल डिविडेंड भी दिया है मई में। और अभी जो रिपोर्ट निकल के आ रहा है nineteen and twenty eight percent, मतलब 1800 और 1900 और 1670, तो ये टारगेट निकल के आ रहा है। और ये टारगेट आएगा भी दोस्तों, क्योंकि स्टॉक ने बहुत ज़्यादा कंसोलिडेट कर चुका नीचे है आपका। अभी यहाँ से एक शार्प रिकवरी और शार्प एक गेनिंग आएगा। 75% लोग अभी बाइंग की राय दे रहा है। तो अगर वीडियो अच्छा लगे, एनालिसिस अच्छा लगे, टारगेट अच्छा लगे तो आप इस सब्सक्राइब कर लो अभी के चैनल money maker को, और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलना। और अभी का मार्केट सिचुएशन पे ये स्टॉक पे मेरा बाइंग का राय रहेगा दोस्तों, बाइंग कर सकते हो, कुछ कुछ माल उठा सकते हो या तो पूरा माल भी उठा सकते हो अगर आपका लॉन्ग टर्म नज़रिया है, और शॉर्ट टर्म नज़रिया है फिर भी माल उठा सकते हो, कोई बात नहीं है दोस्तों, क्योंकि ये अपना फिफ्टी टू वीक लो पे ही ट्रेड कर रहा है। इससे ज़्यादा आपका रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो में बहुत ज़्यादा नीचे नहीं जाने वाला है। Thanks for watching.